जय हिंद दोस्तों। दोस्तों मैं अमित सिंह चौहान स्वागत करता हूं आपका आपके अपने परिवार Midnight Armylover में। दोस्तों आज की हमारी वीडियो है Army की जो भर्ती चल रही है, ओपन रैली भर्ती जो अग्निवीर की, उसमें दोस्तों डॉक्यूमेंट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है बच्चों को। हालांकि कुछ बच्चे Army की हाइट में बाहर निकल रहे हैं, प्री हाइट के अंदर ही बाहर आ रहे हैं। देखिए वो जैसा उनका मेजरमेंट का तरीका है उस हिसाब से वो अंदर ले रहे हैं, बाहर कर रहे हैं बच्चों को। वो किस्मत की बात है कि कौन अंदर जा रहा है कौन बाहर आ रहा है। कुछ कुछ बंदों में ये प्रॉब्लम आ रही है कि एक सौ इकहत्तर सेंटीमीटर हाइट है फिर भी बाहर आ रहे हैं। ये जी इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन बस दोस्तों डॉक्यूमेंट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है कि बच्चों को ये नहीं पता है हमें क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं भर्ती के टाइम पे, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे इसमें पहली बार भर्ती देखने जा रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूँ आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं भर्ती में। शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना। और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना दोस्तों। चलिए दोस्तों आपका बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं आगे अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिया होगा। अगर दोस्तों नहीं किया है तो अभी कर लें। तो दोस्तों सबसे पहला जो हमारा डॉक्यूमेंट है वो है हमारा एडमिट कार्ड, क्योंकि आप जानते ही हैं बिना आपके एडमिट कार्ड के तो एंट्री मिलने वाली कहाँ है, क्योंकि एक एक डॉक्यूमेंट बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ आपका एडमिट कार्ड होना ज़रूरी है। एडमिट कार्ड कलर में हो या ब्लैक, ब्लैक एंड वाइट हो, डजेंट मैटर, आपका कोई इशू नहीं करता है कि आप कैसा एडमिट कार्ड लेके जा रहे हैं। आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड होना चाहिए, उस पर आपकी फ़ोटो लगी होनी चाहिए। और मेरा कहना है कि आप अपनी फ़ोटो का टेस्टेड करके लेके जाएं, और उस पर साइन करके लेके जाएं। हाफ आपका साइन है फ़ोटो पर होना चाहिए, हाफ इसका बाहर होना चाहिए। ये आपके दो चीज़ बहुत ज़रूरी है, एडमिट कार्ड और आपका उस पर फ़ोटो लगा होना। दूसरी चीज़ दोस्तों, आपके पास आपके कम से कम 20 पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो होने चाहिए। फ़ोटो आपको वही लेके जाने हैं जो आपने एडमिट कार्ड पे लगाए हैं और जो आपने भर्ती के टाइम अपलोड किए थे। ठीक है दोस्तों, ये दो चीज़ें हैं, आपका एडमिट कार्ड, आपकी कम से कम 20 फ़ोटो होनी चाहिए। तीसरा आपका मार्कशीट। अब आपके पास कौन सी मार्कशीट है ये आपको बता देता हूँ। अगर आपने ट्रेडमैन से फॉर्म अप्लाई किया था और उसमें आपने एट्थ, एट्थ जो होती है आठवीं क्लास के बेस पे लगाया था, तो आपकी आठवीं की मार्कशीट होनी ज़रूरी है। अगर आप दसवीं की मार्कशीट लगा के फॉर्म अप्लाई किया था तो दसवीं की मार्कशीट होनी ज़रूरी है। अगर आप क्लर्क से हैं या टेक्नीशियन से हैं जिसमें आपने ट्वेल्थ की मार्कशीट लगाई थी तो आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट ज़रूरी है। तो मेरा सभी से निवेदन है, जो भी बच्चे हैं उसमें आप ट्रेड के भी हैं, आप क्लर्क के भी हैं, टेक्निकल के भी हैं, जीडी के भी हैं, तो आपकी जो भी मार्कशीट आपने लगाई थी, आप मैं सभी से बता रहा हूँ आठवीं, दसवीं और बारहवीं आपकी तीनों की मार्कशीट होना ज़रूरी है। सभी के लिए नहीं है, जिस तरह से पोस्ट है आपकी उसी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ।
नेक्स्ट दोस्तों आपका जो डॉक्यूमेंट ज़रूरी है वो है आपका कास्ट सर्टिफिकेट। अब दोस्तों यहाँ पे आप जानते हैं ओबीसी वालों के पास होता है, एससी एसटी वालों के पास भी कास्ट सर्टिफिकेट होता है, लेकिन यहाँ पे जनरल वालों के लिए भी मैं बताना चाहता हूँ आपका भी कास्ट सर्टिफिकेट होता है। जी हाँ दोस्तों, जब मैं Army की भर्ती 2020 और 2021 की देखने गया था, जब मैंने फिजिकल क्वालिफाई किया था तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मुझसे हमारा कास्ट सर्टिफिकेट मांगा गया था। अगर आप जनरल से हैं तो आप फिलहाल अभी नहीं लेके जा सकते, आपके पास नहीं है तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर है तो ज़रूर लेके जाए। उसके बाद दोस्तों आपका नेक्स्ट है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जो कि आपका दो तरह का मांगा जा रहा है। एक स्कूल का कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, दूसरा आपका सरपंच के थ्रू जो बनता है, सरपंच की बाकायदा उस पर मोहर और सिग्नेचर होते हैं, वो आपका मांगा जा रहा है। जैसा आपको स्क्रीन पर दिख रहा है डॉक्यूमेंट आपको ये लेकर जाने हैं। इसके बाद आपका जो आता है दोस्तों वो आता है अनमेरिड का सर्टिफिकेट, जो कि सरपंच के थ्रू बनेगा। सो दोस्तों यहाँ पे दो चीज़ें सरपंच के थ्रू बन रही है आपकी, एक अनमेरिड का सर्टिफिकेट, दूसरा आपका जो होता है कैरेक्टर सर्टिफिकेट। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपका दो तरह के बन रहे हैं, एक स्कूल का और दूसरा सरपंच का। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है दोस्तों आपका एफिडेविट। वैसे तो Army में एफिडेविट केवल उन लोगों का मांगा जाता है जिनकी उम्र 18 साल से कम होती है, लेकिन इस बार आपसे हर बंदे से एफिडेविट मांगा जा रहा है। सो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपनी Army की वेबसाइट ओपन करनी है, उसमें आपको लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद आपके लेफ्ट साइड में जो आइकन बने होते हैं एडमिट कार्ड के, एप्लीकेशन फॉर्म के, एफिडेविट का, उस एफिडेविट के फॉर्म पर क्लिक करना है और जिस सन में आपने फॉर्म अप्लाई किया था उस पर क्लिक करके एफिडेविट को डाउनलोड कर लेना है। सो दोस्तों अब आपको करना क्या है, उस फॉर्म को लेके जाना है आपकी तहसील में नोटरी वाले के पास, और वो करेगा क्या, आपके पचास रुपये की एक स्टाम्प पेपर पर उसको प्रिंट करवाना है, आपकी डिटेल भरवानी है, ये आपको करना है और आपकी इसकी नोटरी करवानी है। अगला डॉक्यूमेंट है आपका दोस्तों कोविड का सर्टिफिकेट। जी हाँ दोस्तों, ये पिछली भर्ती में भी मांगा गया था, 2021 में जो भर्ती हुई थी अजमेर के कायड़ में क्लर्क की, उसमें भी ये मांगा गया था कोविड का सर्टिफिकेट, तो इस बार भी मांगा जा रहा है। आपके पास प्रूफ होना चाहिए कि आपको वैक्सीन लग चुकी है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका पुलिस वेरिफिकेशन। इस बार दोस्तों आपका पुलिस वेरिफिकेशन मांगा जा रहा है, पुलिस का सत्यापन होना चाहिए आपके पास, और वो भी आपका छः महीने के अंदर का होना चाहिए, आपका छः महीने से पुराना पुलिस वेरिफिकेशन नहीं होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों आपका आधार कार्ड। आपके पास आपका ओरिजिनल आधार कार्ड होना चाहिए, और दूसरी बात आधार कार्ड में जो आपका नाम है वो नाम होना चाहिए जो आपका एडमिट कार्ड में है। आधार कार्ड और एडमिट कार्ड बिल्कुल दोनों सेम होने चाहिए। एडमिट कार्ड में जो नाम है वो आधार कार्ड में मैच होना चाहिए। एडमिट कार्ड पर आपकी जो डेट of बर्थ है, आपका जो एड्रेस है या पापा का नाम है, वो आपका आधार कार्ड में मैच होना चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों आपका ड्राइविंग लाइसेंस। मैं आपको बता दूं, ड्राइविंग लाइसेंस केवल उन बंदों के लिए है जिन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करते समय ड्राइविंग लाइसेंस लगाया था। अगर आपने ड्राइविंग लाइसेंस लगाया था उस टाइम तो आपका ड्राइविंग लाइसेंस ले जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद दोस्तों अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, आपने कोई गेम खेला हुआ है स्टेट लेवल का या फिर नेशनल लेवल का, तो आपके पास सर्टिफिकेट है तो उसको ले जाना बहुत ज़रूरी है। आप जानते हैं स्पोर्ट्समैन को कुछ ना कुछ परसेंट का बोनस मिलता है, छूट मिलती है, आपको नंबर एक्स्ट्रा दिए जाते हैं, तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप सर्टिफिकेट लेकर जाएं। दूसरा, आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो आप वो भी लेकर जाएं। अंतिम आपका जो सर्टिफिकेट है दोस्तों वो है आपका रिलेशन सर्टिफिकेट। अगर आपके पिताजी या आपका कोई भाई Army में लगे हुए हैं, Army में सर्विस कर रहे हैं, तो दोस्तों आप ये ज़रूर लेकर जाएँ। आप जानते हैं रिलेशन में अलग आपको छूट मिली जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे तीन सर्टिफिकेट, एनसीसी का, स्पोर्ट्स का और आपका रिलेशन का सर्टिफिकेट है। ये सभी के लिए नहीं है, ये केवल जिनके पास होने चाहिए वो लेकर जाएँ। सो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दोस्तों प्रेस कर लेना। और दोस्तों जिन लोगों के पास ये वीडियो नहीं पहुंची है और जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है तो दोस्तों आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। सो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।